नमस्कार, आप देख रहे हैं खबरें एक झलक में। नजर डालते हैं दिन भर की सभी बड़ी खबरों पर। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज आज वडोदरा में है। सबसे पहले मोदी और सांचेज ने वडोदरा एयरपोर्ट से टाटा के प्लांट तक करीब पौने तीन किलोमीटर तक का रोड शो किया। इसके बाद दोनों नेताओं ने सी ट्वेंटी नाइन फाइव सैन्य विमान के निर्माण के लिए टाटा एयरबस की असेंबली यूनिट का उद्घाटन किया। जम्मू कश्मीर के अखनूर में आतंकी हमले के बाद एनकाउंटर शुरू हो गया। सेना के अधिकारियों ने बताया कि सोमवार सुबह साढ़े सात बजे लाइन ऑफ कंट्रोल के पास आतंकवादियों ने भट्टल इलाके में आर्मी एंबुलेंस पर करीब एक दर्जन गोलियां दागी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पश्चिम बंगाल में भाजपा के सदस्यता अभियान की शुरुआत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज बंगाल में रविंद्र संगीत की जगह बमों की आवाज सुनाई दे रही है। बंगाल में राज्य सरकार घुसपैठ करा रही है। गाय और कोयले की तस्करी रोकने के लिए पश्चिम बंगाल में एक करोड़ भाजपा सदस्य बनाने होंगे। 2026 तक भाजपा दो तिहाई बहुमत से पश्चिम बंगाल में सरकार बनाएगी। दिवाली से पहले ही देश के 11 शहरों में हवा की क्वालिटी खराब हो गई है। एक्यूआई लेवल 300 के पार चला गया है। इनमें राजस्थान का भिवाड़ी, दिल्ली, नोएडा, मेरठ, गाजियाबाद, जयपुर, बुलंदशहर, अमृतसर, अलीगढ़, सोनीपत और फरीदाबाद शामिल है। सबसे खराब हवा राजस्थान के भिवाड़ी की रही। यहाँ एक्यूआई 610 रहा। दिल्ली में प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए 1 जनवरी 2025 तक पटाखों को बैन कर दिया गया है। सरकार के आदेश के मुताबिक पटाखे बनाने, उन्हें स्टोर करने, बेचने और इस्तेमाल पर बैन है। इतना ही नहीं, पटाखों की ऑनलाइन डिलीवरी भी प्रतिबंध रहेगी। इसमें ग्रीन पटाखे भी शामिल हैं। इस बैन को सख्ती से लागू कराने की जिम्मेदारी दिल्ली पुलिस को सौंपी गई है। शिवसेना शिंदे गुट ने 20 उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। वर्ली से राज्यसभा सांसद मिलिंद देवड़ा को टिकट दिया गया है। इसी सीट पर उद्धव गुट ने आदित्य ठाकरे को मैदान में उतारा है। शिवसेना शिंदे गुट ने अब तक पैंसठ उम्मीदवारों की घोषणा की है। आई कैन डू इट हेल्प फाउंडेशन की तरफ से कई वर्षों से चलाए जा रहे अभियान इस दिवाली खुशियों से भरते हैं किसी जरूरतमंद की थाली के तहत जरूरतमंद परिवारों को 2100 किलोग्राम खाद्य सामग्री वितरित की गई। फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष दीपक चौधरी ने बताया कि फाउंडेशन की तरफ से प्रतिवर्ष दिवाली से पूर्व जरूरतमंद परिवारों को उनकी मदद के उद्देश्य से खाद्य सामग्री, दीवाली पूजन सामग्री और मिठाई वितरित की जाती है। बॉलीवुड एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी ने मुंबई स्थित बास्टियन रेस्टोरेंट से एक BMW Z4 car चोरी का होने का मामला दर्ज करवाया है। यह कार बांद्रा बेस्ड बिजनेसमैन और कार कलेक्टर रूहान खान की थी, जिसकी कीमत लगभग एक करोड़ रुपए है। रूहान ने शिवाजी पार्क पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई है। फेमिना मिस इंडिया 2024 बनने के बाद निकिता पोरवाल रविवार को अपने शहर उज्जैन पहुंची। इस दौरान परिवार के साथ ही शहर के लोगों ने अपनी बेटी का ग्रैंड वेलकम किया। निकिता ने टावर चौक से इस्कॉन मंदिर तक का रोड शो भी किया, जिसमें उन्होंने हाथ जोड़कर लोगों का अभिवादन किया। वे ढोल की थाप पर थिरकती हुई भी नजर आई।
पाकिस्तान की वनडे और टीम टी ट्वेंटी टीम के कोच गैरी कर्स्टन ने रिजाइन दे दिया है। छप्पन साल के कर्स्टन और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बीच मतभेद हो गए थे। कर्स्टन ने छह महीने पहले अप्रैल 2024 में पाकिस्तानी टीम के कोच बनाए गए थे। वहीं ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज जेसन गिलेस्पी को पाकिस्तानी टेस्ट टीम का कोच बनाया गया था। दोनों ने दो साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। खबरें एक झलक में फिलहाल के लिए इतना ही। मिलेंगे कुछ और नई खबरों के साथ, तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए जनता दरबार न्यूज़।